तो रादे राती दोस्तों स्वागाते हैं आप सभी का हमारे सायल में जहां हम बाते करते हैं फैशल ब्यूटी पुजा पाट और स्पेशल लड़ो गोपाल से रिलेटेड टॉपिक्स पर तो जैसे कि नवरात्री सेशन चल रहा है और मैं बहुत जाद वीडियो डाल नहीं प पबर किया है तो शहली देखते हैं हम आगे इसको कैसे बनाएंगे तो देखिए यहां पर मैंने यह मुकोट लिया है यह बेस बनाओ बना दिया है मैंने प्रॉपर तरीके से इसको यह मुकोट का बेस मैंने बना दिया है और मैं आपको बताओं जिन लोगे ने मेरी वीडियो देखी हो यह ना पहले भी उसे मैंने बता रहा है कि मैंने बनाया कैसे है तो इस चक्कर मैंने आपको बना के दिखाया नहीं बट नेक्स चैम मैं आपको ज़रूर बना के दिखा बनाना बहुत इजी है यह आप वीडियो में जाकर चैक आउट कर सकते हैं मुकोट का एक वीडियो है होली शेशन मेंने बनाया था इन अवरात्र का शेशन चल रहा है और यह दिखी मैंने बेस बना की बिल्कुल रेडि कर लिया है अब मैं आपको बताती है अब इसमें क्या क यहां पर मैंने तीन कलर के मैंने रिबल ले लिये हैं अब मैं क्या करूँगी सबसे नीचे मैंने डैट लिया है इसके उपर रखुझी यलो और इसके उपर आ जाएगा यह ग्रीन और हमें इन तीनों को ही एक साथ पेस्ट कर लेना है यह ग्रीन है वीडियों पहताने कि यह ब्लू सा ही आ रहा है बट यह ग्रीन कलर ठीक है हमें सीधे-सीधे रिबन रखे और जो है हमें इसे पेस्ट कर देना है यहां पर यहां पर यह मैंने एक पेस्ट कर दिया है इसी की उपर मैं एक और पेस्ट करूंगी इसी चेक भी करना होता है रिबन उल्ठाया सीधा है ना अधरवाइस उल्ठा चिपक जाते हैं देखे मैंने रिबन चिपका दिये हैं अच्छे तरीके से और अगर आप चाहां तो थोड़ा-थोड़ा साइड से बन भी कर सकते हैं और बन कर दूंगी इसको यहां पर दबा दे रहे हैं यहां पर मैं इसको अलक अलकर जला लिया है और मैं इसे इस तरीके से दबा दे रहे हैं अभी सूख जाएगा अपने अब अब मैं क्या करूंगी जैसे हम चोटी बनाता है न वैसे हम इसको गुथेंगे इस तरीके से गुथ होंगी मैं इस तरीके से मैं गुथ दूंगी इस वे देखिए मैंने इसको इतना गुथा है और मैं इसको प्रॉपर गुथते हुए आपको बता देती हो कि मुझे इसको गुथना है और हाँ हम इसे एंड में कटनी करेंगी क्यों हमें पता नहीं है कि एक्शली कितनी लेंथ लग जाओंगी पूरत एक सब्सक्राइब काफी लंबी सी एक डोरी टैप बना दूंगी बाइचंस अगर कम पढ़ गई तो फिर दिक्कत हो जाएगी तो इस वज़से मैं प्रॉपर गुथे बनाती जाओंगी और काटोंगी नहीं क्यों नहीं कट करूंगे मैं आपको आगे ब लपेट नहीं कट करूंगी यहां से कलिप निकाल दे रही हूं मैं और यहां लगा दूंगी इसको इस तरह किसे देखिए इसको यहां लगा दिया है मैंने अब मैं क्या करूंगी अब देखिए मैं क्या करूंगी मैं इसको इस तरीके से यहां पर ऐसे करके पेस्ट करूंगी तो उसके लिए मैं क्या ले रही हूं मैं ले रही हूं पर फैब्रिक ग्लू और मैं बस ग्लू गन नहीं है तो वह बहुत बड़ा एक मिस पॉइंट है मेरी वीडियो के लिए क्रेशन के लिए बट मैं इसको ले मंगाया है वो आ नहीं रही है शॉप पर आनी पा रही है डोन नो क्यों बट मैंने मंगा रखा है आज आईगी तो पर मेरे लिए काफी असान हो जाएगा इन चीज़ों को बनाना यह देखिए मैं इसको इस तरीके से पेस्ट करूंगे तो उपर की तरफ पहले तो यह लग गया मैं इसको नीचे से यहां से पेस्ट कर दूंगे अपना क्या करूंगे यहां पर इधर डाल दूंगे ग्लू यहां पर इतने में ग्लू लगाओंगे मैं थोड़ा से मोटा करते हुए और हलकलका उंगली से फैला दूंगे इसको मैं हां से इस तरी के से कर दूंगे और यह पीछे की तरफ जो लगाता हुए यहां तक हमें पीछे करना है अब मैं किया करूंगी मैं यहां से इसको ऐसे करके ले क्या होंगी यहां से ऐसे करके तो क्या करेंगे हम पीछे लू लगा देंगे अच्छे से यह जू लगा दिया मैं नहीं हाप पर इसको दबा दूंगी मैं यह अजुआ है है जाओ यह है कि यह देखिए यहाँ पर मैंने यह पिस्ट कर दिया अब थोड़ा-स और मचबूत करने के लिए यहां ठोल को यहां पर ना फोड़ाल करतीया मैं फोर्फ है इसको पिंसे लगा दूंगी जिन लोगो ने मेरी वीडियो वह देखि है जिसमे मैं बनाया था कानर जी के लिए भोग रखने के लिए सिंघाशन टाइप उसमें मैंने इस तरीके से लेस को अटेच करने के लिए पिन का यूज किया था अब मैं यहां पे भी लेस जो है मेरा ग्लू लगा के मैं यहां पे इसको ऐसे तिर्चा लेकर जाओंगे देखें अब एक यहां से मैंने लिया यहां तक लेकर आई यहां से यहां तक लेकर आई जब हमारा यहां कट होता है ना कट से लेकर मैं इसको यहां तक लेकर आई इसके बाद मैं इसको ऐसे लेकर देखें ऐसे यहां से पकड़ा और उपर की तरफ उपर की तरफ देखें उपर की तरफ करक करनें और यह एसे करके यहां आएगा ऐसे करके मतलब यहां से नीचे और घुमाते हुए उपर की तरह यह कुछ इस तरह कीं है तरक यह का यहagar मैं क्यारंगे पीछे पीछे के तिरफ भी में ग्लू लगा दूगी देख़ ग्लू गन तो हमारे पास है नहीं तो हम क्या करेंगे पक्का काम करेंगे पक्का खाम इट मेंश के हमें इसको अच्छी से सिक्क्योर करके लगाना है कहीं से भी ग्लू एक बार को आप कंजूसी नहीं करने हैं ग्लू लगाने में क्लू लगाने में कंजूसी होगे तो अब यह भी सही बनेगा नहीं तो अब नीचे पिनना लगाते हैं यह मैं कप्ड़ो वाली चिम्टी लगा दे रही हूँ तो यह इस तरीके से यहां पर सिक्योर हो आएंगे देखिए मैं अब यहां से भी ब्लू लगा देती हूँ तो यह कुछ इस तरीके से रहेंगा मेरा यह थोड़ा से रिब्बन पर भी लगा दूंकि मैं और इस तरीके से यहां पर इसके बाद में क्या करूंगे यहां पर भी एक कपड़वाल चिम्टी लगा दूंगी एड़ों नो वीड़ो में लिटरली मतलब ब्लू कलर आ रहा है बड़ी ब्लू कलर है नहीं ग्रीन कलर है रिब्बन का अब यहां से रिबन में हटाओंगी और यहां की तरफ ऐसे फिलाते हुए करूंगे अब देखिए हम क्या करेंगे यहां से पिन वह लगा दिया निकाल दिया है मैंने अब मैं इसको उपर की तरफ करते हुए यहां इसको इसको देखिए है मैं ऐसे करके लेके आऊंगे इसके बाद मैं यहां पएक पिन लगाते हुए ग्लू लगाते हुए अटेच करते हुए उसको नीचे से मैं ऐसे करके लेके जाऊंगी और पीछे से कुछ ऐसे करके मैं इसको यहां से यूं करते हुई लेके जाओंगी देखिए यह कुछ इस तरीके की लगेगी हमारी पकड़ी तो मैं इसको क्लियर कट कर देते हुआ हमको एक बर और देखिए हमने यहां से निकाला था ठीक है पिल लगा दे मैंने उसके बाद पीछे की तरफ लेकी आई और मैं यहां ले गई हूँ ठीक है यहां ले गई हूँ इसके बाद यहां से घुमाते हुए लेके जाओंगे मैं नीचे से फिर उपर की तरफ फिर उपर से यहां पिल में लगा दूँगे उपर से फिर यहां पीछे से लेके यह नीचे की तरफ कुछ इस तरीके कर रहेगी हमारी पगडी ऑप पीछे जो पीछे कैसे कवर करना है हम आपको बता दू रिबन को थोड़़़ थोड़़़ फीजे डिझे से खोलते जाएंगे आप पीछेंसे हलक्डल कर सबक्रू लगाते जाएंगे नहीं रिबन थोड़ा सक खोलते जाएंगे ऐसे आसे करके तो यह कवर हो जाएगे जब पूरी बन जाएगे नहीं तर मैं आपको दिखाते हूं यह इस तुरिक से हम और यह कवर करते हैं लेके जाएंगे ऐसे करके और हमारी पगड़ी कुछ इस तरीके की सामने से लगेगी और उपर का छिससा कैसे कवर करना वह मैं आपको बताते हूं पहले मैं इसको इतना कंप्लेट कर लेती हूं यह देखिये यह मैंने इतनी तरीके से और ही कुछ इस तरीके की लग रही है पीछे से अब मैं क्या करूंगी इसको निकाल दूंगी इसको थोड़ा सा खोल दूँगी मैं इतना खोल के चिपका के और थोड़ा से हां बंद कर दूँगी पहले मैं इसको कर लेती हूं तो यह देखिए मैंने इसको इतना कम्प्लेट कर लिया है मैं ज़रा यह निडल हां से निकाल लूँगी और मैंने यह बल्विट का फैबरिक स्कुख लिया है इसो में नाब के टीच करके इसके बाद मैं इसी के अंदर कोज पेस्ट तरीकी से को petites कर एकाल मैं हल्का-हल्का सकते होगे हैं सरान से पर घूल यहां से पहले दूर इस तरीके सी रखी से कर सथा है और कत कर देती हुं уже पहले मैं इस तरीके से परेस्ट कर दूंगेshots तो यह यह उसको पहले कि «गण कर दूंगे» यह देखिए यह ऐसे है इसके मन रखा यहां इस तरीके से उपर की तरफ और यह अंदर जाते हुए अंदर करते हुए मैंने इसको पेस्ट कर दिया है यह इस तरीके से अब जितना उपर का एक्स्ट्रा फैब्रिक होगा है मैं कट करके निकाल दोंगी यह देखिए यह कुछ इस तरीके का हमारा मुकट बनके अतना तो रेडी है अब अब चाहिए तो इसके उपर आप थोड़ा सा और इनहेंस कर सकते हैं मैंने यह लगा दिया ह और जोगलू के दाग है यह लगेंगे दिखेंगे नहीं ठीक है इस घ्लू के दाग नहीं दिखिएंगे तो सूखने के बाद यह लगा नहीं दिखेगा तो उसकी आप चिंता ना गये यह हमारे पगडी कुछ इस तरीके की रेडी हो रही है कई अब मैं क्या करऊंगी कि निडल में गाल लेते । निडले 5D दर्फार्ण पैल बड़ा काई करना है है तो हम किया करेंगे सबसे पथे तो बीज से हम ये डिडल निकाल देगे कुछ इस तरीके से इसके बाद बार एक बार एक सा मतरब हुआ टाङआँक assessors Lehr डेक हमें हमें पटटी के आर पार करना है घटी पहले मैं युकान बेगर इतना बारिक है कि यह दिखे इसलिए से हमें पूरी पगड़ी कवर करनी है टाके से ताकि कहीं भी खुले वुले नहीं दिक्कत ना आए तो इस वज़े से में बारिक बारिक टाके लेते हुए इसको पूरी कवर कर दूँगी यहां से हो गई अब मैं एक पीछे से भी ले लूँगी यह जो निकल रहा था ना यहां से यहां डाली निडिल इस कार पार कर दी देख सकता है यहां से आप देख सकते हैं किस तरीके से ले रहे हुए यह निडिल मेरी यहां आ गई है बहर अब मैं यहां की तरफ लगाऊंगी एक टांका इधर की तरफ अब मैं एक टांका यह फैब्रीक लेते हुए यह वाला फैब्रीक मतलब यह वाला यह वाला फैब्रीक लेते हुए यहां से मैं लिडल निकाल दूँगी ताकि चिपक भी जाए और मुझे कोई दिक्कत भी आगे ना आई इसको कहीं खुल जाता है कहीं कुछ इस तरीक का इश्यो ना हो तो उस पर इस से मैं इसको थोड़ा सा इसलिए मजबूत कर दे जहूँ और बारिक बारिक टांकी लेत है इस तरीक से हमें पूरी पगडी में जगा जगा पर टांकी लगाने हैं ताकि अच्छे से अटैच हो जाए अब आपको बता दिया है अब आप अपने हिसाब से जहां आपको लग रहा हो जैसे यह जोईंट दिख रहा है यहां पर यह वाला जंट इन मैं निकाल लिए अ अब मैं बारीक से अटाका लेते होगी इसको आरपार करूंगी इस तरीक से यह देखिए ऐसे करके यहां से अब मैं एक और यह बारीक टाका यहां से मैं एक लगा दूंगे कि अब मैं अब मैं अब मैं ने एक टाका लगा दिया है और यह नीचे करते होए थोड़ा थोड़ा रिबन नीचे करते होगे क्या करूंगी मैं यहां एक टाका लगा दूंगे यह रिबन यहां से नीचे करते होगे इस तरीके से बलते ही हम एक बारीक से टाका लगाओंगी इसके पात नीचे अगर आप चाहां तो लेस वगएर अटेच कर सकते हो बट मैं देखूंगी अग सब्सक्राइब नहीं कि लगाओंगे नीचे में कोई भी लेस वगएरा कि अब इसको थोड़ा सा और मजबूत करने के लिए देखिए यहां जॉइंट होता है ना जहां यह कट है इस कट के पास मैंने यहां पर यह कि बैलविट का फैब्रिक लगा दिया चोटा सा अब मैं क्या करूंगी थोड़ा सा और इसको थिक करूंगी उसके लिए यहां पर मैं लगा लूँगी यह तो यह देखिए यहां पर मैंने यह धर-धर फैब्रिक ग्लू लगा दिया है और अब मैं इसको थोड़ा सा पेस्ट कर दो हूं तो फिंग्र में भूड़ी सी इस तरीके से करके अब मैंया पर ये लगा दूंगी फैब्रिक कुछ इस तरीके से भूं यहां पर मैंने यह इसा ही फैब्रिक यहां लगाँगी तो देखिए यहां पर मैंने यह फैब्रिक अटेच कर दिया है तो यह कुछ इस तरीके कर लग रहा है अगर आप चाहें तो यहां भी अटेच कर सकते हो जैसे कि मैं कड़ दे रहे हूं अटेच यहां पर कितना सा चाहँ आई बनाप लिए अजार्य? यह सेगे से पूरी हो गई है यह देखिए यहाँ पर यह कुछ मेरी पगड़िस्त्री के से बनके रेडी है अच जाओ कर दो प्रोड़िस्त्री के से बनके अच्छों यहाँ इखिए